नमस्कार, AMI News हिमाचल देख रहे सभी दर्शुकों का स्वागत है। मैं प्रिया वर्मा लेकर आई हूं हिमाचल प्रदेश की एक एहम खबर। तो चलिए शुरू करते हैं। अधिक समय से सरकार द्वारा निजी अस्पतालों का बकाया करोडों का भुकतान नहीं किया गया है। ऐसे में निजी अस्पतालों को कठिन समय का सामना करना पड़ रहा है। डॉक्टर रितेश सोनी ने कहा कि आईश्मान स्वास्त देखभाल योजना भारत की वंचित आबादी को मुफ्त स्वास्त सेवायं प्रदान करती है। और जो नागरिक केंद्र की योजना में शामिल नहीं थे उनके लिए हिमाचल सरकार द्वारा एक समनांतर योजना हिमकियर शुरू की गई थी। अब इस्तिती यहा है कि राजे में लगबग हर व्यक्ति के पास यह स्वास्त कार्ड उपलब्द है। वहाँ कैशलेस स्वीधाओं का लाब उठा रहा है। आपको बता दे एसोशीशन ने कहा कि दवा और स्वास्त उपकरण अपूर्ती करता अपूर्ती बरकरार रखने में अनिच्चुक हो रहे हैं। क्योंकि उन पर निजी अस्पतालों की अपूर्ती के भारी लंबित बिलों का बोज है। और इस स्थिधी के कारण सभी पर गंभीर मानसिक और वित्यतनाव की स्थिधी पैदा हो गई है। अगर राजे भर में निजी स्वास संसानों का बकाया नहीं चुकाया गया तो फरवरी के पहले सपताहा में सांकेतिक बंद रहेगा और मांगना माने जाने पर इसे आनिश्चित कालीन तक बहिशकार किया जाएगा। आपको बता दे आयुश्मान कार्ड लाभारतियों की सेवा फिर भी जारी रखेंगे। दिजाइनर सूथ, कुर्तीज और फाब्रिक्स सबसे सस्ता सबसे अच्छा डिफेंस रोड ममूर पठान कोट कॉंटाक्ट 96141 96141